धंतेरस पर लोग सोने चांदी के वस्तुएं और बरतन जरूर खरीदते हैं और इसके पीछे ऐसी माननिता है कि इस दिन जो ही चीज खरीदी जाती है उसमें दिन दूनी राख चौड़नी व्रध्य होती है आज हम आपको बता रहे हैं कुछ ऐसी ही चीजें जो सोने चांदी जितनी ही जरूरी है और इन्हें आप धंतेरस के दिन खरीद भी सकते हैं धंतेरस के दिन इन वस्तू को घर लाने से पूरे साल आपके घर में बर्कत बनी रहती है और मा लक्षमी का आशिरवाद आप पर आपके पूरे परवार पर बना रहता है मिट्टी को पांच तक्तों का प्रतीक मारा जाता है और मानेता है कि मिट्टी की मूर्ती की पूजा करने से आपके घर में धन धान में बृत्धी होती है और सुख सम्नध्याती है धंतेरस के दिन आप गड़िश लक्षमी की मूर्थी के लावा कुबे भगवान की मिट्टी की मूर्थी भी घर ला सकते हैं ऐसा करने से आपके धन की देवी और धन के देवता आपके घर में वास कपुटे हैं और पूरे साथ धन की कमी नहीं होती है धंतेरस के दिन घर में ज़ाडू जरूर खरीद कर लाने चाहिए मानता है कि ज़ाडू को मालक्षमी का पतीफ माना लाता है और धंतेरस पर ज़ाडू घर में लाने से आपके घर में आर्थिक सम्रिद्धी बढ़ती है और परवार के लोगों के बीच सुख शान्ती रहती है धंतेरस के दिन साबुत खड़ा धनिया भी घर में लाना बहुत शुब होता है और इसी तरह मालक्षमी को कौड़ी भी बेहत प्री है धंतेरस के दिन आप पांच पीली कौड़ी जरूर खरीद कर लाएं दिन सोने चांदी और बरतन खरीदने का अलगी महत्त है सोने चांदी के बाजार में तमाम जुली शॉप पर लगातार भीड भीड उमरती है और ये भीड इस साल भी उमरती हुई दिखने लगी है 9 नौंबर की शाम से ही तमाम अलग अलग बाजारों में चाहे वो देश का कोई भी शहर हो लगतार भीर उमर रही है लोग शौपिंग कर रहे हैं यही हाल कम वेज बरतन बाजारों का भी है बरतन बाजार में भी 9 नॉवमबर से ही लोगों मरने लगे हैं भारी भीड यहां आ रही है लोग अपने हिसाब से तमाम बरतन धंतिरस के लिए खरीद रहे हैं सोने के दाम बीते दिनों कुछ कम भी हुए थे इस वज़े से भी सोने के बाजार में लगातार इस बार लोगों की रुची देखी जा रही है तमाम लोग गोल्ड में इन्वेस्ट करने के उद्धिश्ट से भी सोना खरीदते हैं कई लोग अपने उप्योग के लिए भी पुल्मिला के धंतीरस के दिन ये तमाम ऐसे शौपिंग हैं करीदारी है जो आपके लिए बेहद अच्छी साबित हो सकती है